हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज ये Indefinite Integration का जो प्रॉब्लम है उसको हम डिस्कस करेंगे। और मैं ये चाहता हूँ कि इस वीडियो से आप तीन चीज़ें सीखें। एक तो इंटीग्रेशन सॉल्व करने का तरीका, दूसरा सब्स्टिट्यूशन कैसे करना है, और तीसरा ये जो dx है इस जब अपन वेरिएबल चेंज करेंगे तो इसको कैसे चेंज किया जाए। ये तीन चीज जो है मेन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है इंटीग्रेशन के लिए, तो वो भी आपको सीखना है। और मैं ये चाहता हूँ कि पहले आप ये वीडियो खुद से ट्राई करें और आपसे नहीं बनता तब जाकर आप वीडियो को वॉच करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमारे सामने प्रॉब्लम है और मोस्टली जो इंटीग्रेशन के प्रॉब्लम होते हैं वो सब सब्स्टिट्यूशन के द्वारा ही सॉल्व किए जा सकते हैं। तो हमें ये समझना है कि सब्स्टिट्यूशन कैसे करा जाए। देखिए, बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि जो भी आप सब्स्टिट्यूशन करें उसका जो डेरिवेटिव है वो dx के मल्टीप्लिकेशन में होना चाहिए। यही एक मूल सिद्धांत है जिसका यूज करके सारे इंटीग्रेशन को सॉल्व किया जाता है। अब यहाँ पर देखिए dx के मल्टीप्लिकेशन में क्या लिखा हुआ है, रूट एक्स। रूट एक्स, इससे हम x की पावर वन बाई टू भी लिख सकते हैं। और ये रूट एक्स आता कब है, किसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो रूट एक्स आएगा। उसके लिए ये प्रॉब्लम को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दें हम। यहाँ पर लिख देते हैं x की पावर वन बाई टू और नीचे under root of a cube को लिख देंगे a की पावर थ्री बाई टू का स्क्वायर और x cube को लिख देंगे x की पावर थ्री बाई टू का स्क्वायर dx। अब यहाँ पर देखिए, जब x की पावर थ्री बाई टू को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें x की पावर वन बाई टू वाली टर्म मिल जाएगी। अगर x की पावर थ्री बाई टू को हम t put करें, सब्स्टिट्यूशन करने पर ये जो dx है ये भी चेंज हो जाता है। तो उसके लिए दोनों साइड t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे हम। तो राइट हैंड साइड पे भी t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे और लेफ्ट हैंड साइड पे भी t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। यहाँ हमें मिलेगा थ्री बाई टू एक्स की power three by two minus one, और क्योंकि चेन रूल लगाया तो यहाँ पर क्या आएगा, d x by d t equals to one. Further solve किया जाए तो थ्री बाई टू एक्स की power one by two d x और डी टी को उधर भेजेंगे, इस डी टी को इधर राइट हैंड साइड पे भेज देते हैं, ठीक है। और फाइनली हम लिख सकते हैं x की power one by two d x equals to two by three d t. ये एक प्रॉपर सब्स्टिट्यूशन हो गया कि ये भी यूज में आ गया और ये भी यूज में आ गया और सभी का सभी जो है वो t में कन्वर्ट हो गया। तो वैल्यूज पुट कर दें, x की power one by two d x, इसकी वैल्यू किसके बराबर है, two by three d t, वो यहाँ पर लिख देते हैं।
और x की पावर थ्री बाई टू को क्या पुट करेंगे, t। तो जो बचा है वो मैं यहाँ लिख रहा हूँ। अब ये पूरा जो इंटीग्रेशन है वो t में कन्वर्ट हो गया सब्स्टिट्यूशन के बाद। टू बाई थ्री को इंटीग्रेशन से बाहर निकाला जा सकता है। सो, हमारे पास बचेगा integration of one by under root of a की पावर थ्री बाई टू का स्क्वायर माइनस टी स्क्वायर। अब यहाँ पर हम डायरेक्ट फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। कौन सा फॉर्मूला यूज कर सकते हैं? Integration of one by under root of a square minus x square, इसका जो इंटीग्रेशन है वो बराबर होता है sine inverse of x by a के। ये हम डायरेक्टली अब यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो जो फाइनली हमारा आंसर होगा two by three sine inverse of t by a की power three by two plus c, और लास्ट में जाकर जो t है उसकी वैल्यू हमें पुट करनी, तो two by three sine inverse of x की power three by two upon t की power three by two plus c, ये हो गया इसका आंसर। ठीक है। So I hope that this video will be helpful for you all. और आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.